मैं झूठा हूँ, है ना दोस्तों? पिछले दिनों मैंने एक वीडियो बनाया था मोटोरोला के दो नए फ़ोन के ऊपर, Motorola Edge 30 fusion and ultra, और उस वीडियो के ऊपर मुझे इतने हेट्स मिले ना दोस्तों कि आखिर में मुझे उस वीडियो के कमेंट्स ऑफ करने पड़े। और हेट्स क्यों मिले? क्योंकि मैंने वो फोन बिना खरीदे ही रिव्यू कर दिए थे। पर ऐसा क्या गलत कर दिया था मैंने, मुझे ही समझ में नहीं आ रहा था। चलिए थोड़ा उस वीडियो के बारे में बात करते हैं। मैंने उस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ इतना कहा था कि मोटोरोला के ये जो नए दो फ्लैगशिप फोन्स है वो ओवर प्राइस है, 40 से पचास हजार के बीच में इन फोन्स की कीमत है और इस कीमत को ये फोन्स बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं करते। बस इतना ही मैंने उस वीडियो के अंदर कहा था। पर आप लोगों की बात भी सही है, अगर मैंने वो फोन खरीदा ही नहीं है तो मैं कौन होता हूं उन फोन्स को रिव्यू करने वाला। पर दोस्तों सबसे पहली बात मैं यहाँ पे एक चीज जो है क्लियर कर देना चाहता हूं, मैंने कोई भी वो वीडियो रिव्यू वीडियो करके नहीं बनाया था। जस्ट उस फोन की जो भी स्पेसिफिकेशन है और उस फोन की जो प्राइस है उन दोनों को कंपेयर करने के बाद ही मैंने उस फोन को वहां पे क्रिटिसाइज किया था। पर आप में से कई लोगों का यह कहना था कि तू फोन पहले यूज कर ले, बाद में उसे रिव्यू करना। कई लोगों ने तो यहां तक मुझे कहा कि यार तू खुद ही क्यों नहीं फोन की कंपनी खड़ी कर देता है। तो दोस्तों बिल्कुल हम एक फोन की कंपनी भी खड़ी कर देंगे, बस आप सभी का प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। देखो यार दोस्तों, ओपिनियन सब लोगों का मैटर करता है। आप लोगों का ओपिनियन कई चीजों के बारे में डिफरेंट हो सकता है, मेरा ओपिनियन कई चीजों के बारे में डिफरेंट हो सकता है। ये आपका हक है कि आप अपना ओपिनियन किसी और को बताओ, और ऐसे ही मुझे लगता है मेरा ओपिनियन मैं आपको बताऊं, ये मेरा हक है। मैं कभी नहीं चाहता कि सारे लोग मैं जो कहता हूं वही चीजें माने। पर बहुत लोगों ने उस वीडियो के ऊपर निगेटिव कमेंट्स किए, पर मैंने उस निगेटिव कमेंट्स को कभी भी ऐसे निगेटिवली नहीं लिया। मैंने हमेशा उन कमेंट्स को पॉजिटिवली ही रिप्लाई किया। पर कई लोगों ने बहुत गलत गलत कमेंट्स किए उस वीडियो के ऊपर, इसीलिए आखिर में जाकर मुझे उस वीडियो के कमेंट जो है ऑफ करने पड़े। देखो यार दोस्तों, ना तो मैं किसी मोबाइल कंपनी को हेट करता हूं और ना ही किसी बड़े यूट्यूबर के साथ मेरा झगड़ा है। देखिए मैं जानता हूं मैं इस यूट्यूब के वर्ल्ड में नया हूं, मेरा चैनल कुछ भी नहीं है यूट्यूब के वर्ल्ड में। आज के जमाने में एक हजार तो सब्सक्राइबर है मेरे, और यूट्यूब के ऊपर बड़े बड़े तगड़े महारथी बैठे हैं जो टेक की दुनिया में मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर लेके बैठे हैं। उनका ओपिनियन जरूर से मैटर करता है और वो लोग अपना सही ओपिनियन देते हैं, ये मैं जानता हूं और इसके बारे में मैं आपके साथ एग्री भी करता हूं। पर मैंने जो चीजें उस वीडियो में बताए हैं मुझे वो किसी भी एंगल से ऐसा नहीं लगता है कि वो मैंने वहां पे गलत बताए हैं, क्योंकि आप सब लोग ये जानते ही हो कि बड़े यूट्यूबर्स जो हैं कोई भी प्रोडक्ट अपने चैनल के ऊपर रिव्यू करने के लिए एक तगड़ी अमाउंट ऑफ फीस लेते हैं और जब कंपनी वो फीस उन यूट्यूबर्स को देती है तो कंपनी के तरफ से स्पेशली उन यूट्यूबर्स को कहा जाता है कि इसके नेगेटिव पॉइंट्स के ऊपर आप कभी भी ज्यादा हाईलाइट मत करना, जो भी इसके पॉजिटिव पॉइंट्स है उसी के बारे में आप अपने वीडियोस में लोगों को बताना। ये कंपनियां लिटरली आपके साथ करती है। और दोस्तों लाइव एग्जांपल आपके सामने है, आपने देखा होगा नथिंग फोन वन जब लॉन्च हुआ तो मार्केट में क्या जो है हाइप मचाई गई थी कंपनी के तरफ से और सारे यूट्यूबर्स के तरफ से। हर कोई नथिंग फोन वन के बारे में ही बात कर रहा था, उसके जो भी पॉजिटिव पॉइंट है, उसके पीछे जो ग्लीज लाइट लगी हुई थी उसके बारे में एकदम यूनिक फीचर है और एकदम यूनिक फोन है, नया फोन है, नया ब्रांड है, मार्केट में एक अच्छे वैल्यूज के साथ आ रहा है। यही सारी चीजें जो है बड़े यूट्यूबर्स कह रहे थे और इसी के वजह से नथिंग फोन वन में अपने पहले ही हफ्ते में कुछ ही दिनों के अंदर लाखों डिवाइसेस आपको बेच दिए। और दोस्तों हुआ क्या, डिवाइसेस भेजने के बाद आपके साथ हुआ क्या, बहुत सारे प्रॉब्लम्स उस फोन के अंदर आने लगे, बहुत सारे दिक्कतें जो है उन फोन के अंदर आने लगी। कई लोगों के फोन लिटरली डेड पड़े हैं। मैं पर्सनली बहुत लोगों को जानता हूं जिन्होंने नथिंग फोन वन यूट्यूबर के इन्फ्लुएंस के अंदर आकर खरीदे हैं और आज उनके फोन जो है डेड पड़े हैं। हाँ, उन लोगों ने निगेटिव वीडियोस भी बनाए नथिंग फोन के ऊपर, मैं ये बिल्कुल मानता हूं कि उन लोगों ने निगेटिव वीडियोस बनाए, पर दोस्तों निगेटिव वीडियोस उन्होंने कब बनाए? सात दिनों के बाद, दस दिनों के बाद, तब तक तो लोगों ने, लाखों लोगों ने नथिंग फोन वन जो है खरीद लिया था। और आखिर में पैसा किसका बर्बाद हुआ? आप लोगों का ही पैसा बर्बाद हुआ ना। यूट्यूबर को तो क्या है, अपने वीडियोस बनाने के लिए उनको अच्छा खासा पैसा मिल गया था। मैं कोई प्रमोशनल वीडियोस के लिए पैसा लेने के लिए अपोज में नहीं हूं, वो लोग ले सकते हैं, उनका चैनल है, वो अपने चैनल के ऊपर जो मर्जी चाहे वो करें। पर दोस्तों मैं कभी भी ऐसे चीजों के लिए पैसा नहीं लूंगा जहां पे मुझे कंपनी की तरफ से यह फोर्स किया जाए कि प्लीज आप निगेटिव पॉइंट्स यूजर्स व्यूअर्स को मत बताइए, only and only positive points ही आप उनको बताएं। इस चीजों के लिए पर्सनली यार मैं तो कभी पैसा नहीं लूंगा, क्योंकि आपका जो पैसा है वो हार्ड अर्न मनी आप अपने मेहनत से कमाते हो और वो मेहनत का पैसा आपका सही जगह पे इन्वेस्ट हो, यही मैं बस चाहता हूं। इसीलिए मैंने वो फोन मोटोरोला के जो भी दो नए फोन थे उनको क्रिटिसाइज किया। अब देखिए, आपको शायद वो वीडियो पसंद ना आया हो, ये आपके ऊपर है, पर दोस्तों जो मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन था वही मैंने उस वीडियो के अंदर शेयर किया। अब चाहे आप लोग मुझे वीडियोस के ऊपर हेट करो या फिर कमेंट में आके चाहे जितनी चाहे मर्जी गालियां दो, अगर मुझे कोई फोन गलत लगता है, चाहे YouTube की पूरी टेक कम्युनिटी उस फोन के बारे में पॉजिटिव बात कर रही हो, पर मुझे अगर किसी फोन के अंदर या फिर किसी भी गैजेट के अंदर निगेटिव पॉइंट्स दिखेंगे तो मैं उन सारे गैजेट्स के और फोन्स के पोल खोल वीडियो बना के वो सारे निगेटिव पॉइंट्स आपके सामने हमेशा रखने की कोशिश करूंगा और आपको हमेशा सच्चाई बताने की कोशिश करूंगा। आप मुझे जो भी चाहे वो कह सकते हो, मेरे उसके बारे में कुछ भी पर्सनल रंजिश आपके साथ नहीं है। मैं क्या कर लूंगा, ज्यादा से ज्यादा उस वीडियो की जो है कमेंट्स ऑफ कर दूंगा। देखो, मैं ये वीडियो बना रहा हूं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, आपका जो पैसा है सही जगह इन्वेस्ट हो, इसी के लिए ही मैं ये वीडियो बना रहा हूं। अब ये आपके ऊपर डिपेंड है आपको क्या करना है, आपका पैसा बड़े यूट्यूबर्स के इन्फ्लुएंस में आकर वेस्ट करना है या फिर सारे प्रोडक्ट्स के रियल ओपिनियन जानने के बाद आपको अपना पैसा खर्च करना है, ये सारा आपके ऊपर डिपेंड है। आपके क्या ओपिनियन है मुझे नीचे कमेंट में बताइए। इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको लगता है मेरे बातों में सच्चाई हो तो ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।